Welcome everyone. Today we are learning factorization using identities. Question है x square minus eleven x minus eighty. आपकी टेक्स्ट बुक में जो फोर्थ नंबर पर आइडेंटिटी दी हुई है which is x square plus bracket में a plus b bracket close x plus a into b, जो कि बराबर होती है x plus ए और x plus B के, इस आइडेंटिटी से हम ये क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो पहले जो x square minus eleven x minus eighty है, इसको हम कन्वर्ट कर लेंगे हमारी आइडेंटिटी के लेफ्ट हैंड साइड से। तो हम x square minus eleven x minus eighty को x square plus a plus b x और ए इंटू बी की फॉर्म में लिखेंगे। तो मैंने लिखा है एक्स स्क्वायर प्लस ब्रैकेट के अंदर minus eleven x plus bracket के अंदर माइनस एटी। अब हम दो नंबर्स कुछ इस तरह से सोचेंगे जिनको ऐड करने पर माइनस इलेवन आता हो और जिनको मल्टीप्लाई करने पर माइनस एटी आता हो। Sixteen multiplied by five eighty आता है और टेन मल्टीप्लाइड बाय एट भी एटी आता है। अब हमें इनके साइन को ध्यान में रखकर करेक्ट नंबर्स को सिलेक्ट करना है। तो अगर हम माइनस सिक्सटीन और प्लस का फाइव ले लें तो इनको ऐड करने पर माइनस इलेवन आएगा और माइनस सिक्सटीन और को हम मल्टीप्लाई करें फाइव से तो माइनस का एटी आएगा। तो ये दो नंबर एकदम करेक्ट हैं जो हमारे क्वेश्चंस को और हमारी कंडीशंस को सेटिस्फाई कर रहे हैं। दोनों का सम माइनस इलेवन है और दोनों का प्रोडक्ट माइनस एटी है। अब हम लिखेंगे x square plus minus eleven की प्लेस पर हम लिखेंगे minus sixteen plus five bracket close x plus minus eighty के प्लेस पर हम लिखेंगे minus sixteen into five. Now according to the identity हमारे पास ए की प्लेस पर आ गया है माइनस सिक्सटीन और बी की प्लेस पर आ गया है फाइव। हम वापस लिखते हैं x square plus bracket minus sixteen plus five bracket close x plus minus sixteen into five. ये इक्वल हो जाएगा राइट हैंड साइड आइडेंटिटी के, जो कि है x plus a means x minus sixteen और दूसरा है x plus b which is x plus five. Thanks for watching and enjoy learning.